हे फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए ब्रैड पीजा की रेसिपी लेकर आई हूँ ब्रैड पीजा बच्चों को बहुत ही पसंद है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए बनाते हैं ब्रैड पीजा गैस में मैंने कडाई रखी है कडाई में ओल लालूँगी और गैस को मैंने सिंप पर रखा है ओल जब गरम हो जाएगा इसके बाद हम इसमें प्याश डालेंगे ओल गरम हो गया है अब इसमें हम प्याश डालेंगे प्याज को हमें एक से दो मिनिट तक फ्राइ करना है प्याज फ्राइ हो गए अब इसमें मैं कोन और शिम्रा मिर्ची डालूंगी इसको भी दो मिनिट तक फ्राइ करेंगी प्याज, कोन और कैपसिकम अच्छे से फ्राइ हो गए अब इसमें में एक चमच काला नमक दाल रही हूँ एक चमच लाल मेर्ची पाउडर डालूँगी एक चमच धनिय पाउडर डालूँगी एक चमच गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ आदा चमच काली मेर्ची पाउडर डाल रही हूँ एक चमच अमचूर पाउडर डाल रही हूँ, एक चमच जीरा पाउडर डालूँगी अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर दूँगी यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसको थन्डा होने देंगे पैन में मैंने घी डाला है, आप चाहिए तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं घी को गरम करेंगे अब इसमें मैं ब्रैट सेखूंगी, एक साइट से सेखना है हमें ब्रैट को एक साइट से ब्रैट सेख गई है, अब हम इसको भार निकाल लेंगे इसी तरह हम दूसरी ब्रैट को भी ऐसी सेखेंगे ये एक साइट से जो हमने ब्रैट सेखी थी, अब इस पर हम सॉस लगा रहे हैं जो मैंने सबजी तयार करी थी, अब वो इस पर डालूगी ब्रैट पर और अच्छे से सबजी को फिला दूगी इसके बाद मैं इस पर अंगूर डाल रही हूँ, मैंने अंगूर का यूज करा है इस पर आप चाहे तो यूज करना चाहते तो आप अंगूर का यूज कर सकते या आप अनार भी ले सकते हैंगे यहाँ पर मैं cheese slice का use कर रही हूँ अब bread पर मैं cheese slice को रखूँगी यह gas पर मैंने paint रखा है और gas को मैंने simple रखा है और जो मैंने bread तयार करी है वो मैंस पर रखूँगी और इसको इसके ढखकन से cover कर दूँगी इसको हम 2 मिनेट तक सेखेंगे 2 मिनेट हो गए अब bread पीजा सिख गया होगा अब हम gas को बन कर देतें और bread पीजा को बाहर निकाल लेंगे प्लेट में bread पीजा खाने के लिए ready हो गया है मैंने इस पर कसूरी में थी लालमेची पाउडर और tomato sauce का यूज़ कर रहा है थांक्यू